Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। ओके, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर है थ्री। तो ये क्या कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान समझिएगा, कह रहा है कि look at several examples of rational numbers in the form p by q where p and q are integers with no common factors other than 1 and having terminating decimal representations. Can you guess what property Q must satisfy? मतलब बस कह रहा है ना कि आप जो है ऐसे रेशनल नंबर्स के बहुत सारे एग्जाम्पल्स को देखिए जो टर्मिनेटिंग डेसिमल के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सकते हैं, केवल उनको ही देखना है। मतलब ऐसे रेशनल नंबर्स को देखना है जो टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन हो सकता है जिसका, और आपको बताना है कि what property Q must satisfy, मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल होने के लिए जो p बाई क्यू जो p बाई क्यू जो रेशनल नंबर है उसमें q जो है, डिनोमिनेटर q जो है, उसमें क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, q में क्या ऐसी प्रॉपर्टी होनी चाहिए जिससे कि p बाई क्यू जो है एक टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन में हो सके रिप्रेजेंट। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं सॉल्यूशन। तो ये मतलब अपने मन से कह रहा है कि आप ऐसे नंबर्स को लीजिए, देखिए। तो देखिए यहाँ पर लेते हैं हम वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू को यदि हम चेंज करेंगे तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर टू है तो हम वन अपॉन इस टू को लिख सकते हैं ऐसे, टू इंटू फाइव कर दीजिए और ऊपर भी फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो क्या मिल जाएगा आपको, मिल जाएगा फाइव अपान यहाँ मिल जाएगा टेन, तो डिवाइड करेंगे तो मिलेगा आपको जीरो पॉइंट फाइव। तो आप देख सकते हैं कि नीचे यदि टू है तभी इसको हम डेसिमल फॉर्म में, मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर पाए हैं। अब यदि मान लीजिए वन अपान फोर लेते हैं तो वन अपान फोर है तो हम लिख सकते हैं इसको वन अपान और टू इंटू टू, और one upon two into two है तो one upon two into five कर लीजिए इस वाले टू में, और दूसरा वाला जो टू है उसमें भी फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए। इसका मतलब कि हमें वन में भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फाइव से और फाइव से, मतलब कि फाइव से ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपान नीचे हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है, क्योंकि ये टेन हो जाएगा, ये भी टेन हो जाएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा। अब यहाँ पर डेसिमल में फॉर्म में रिप्रेजेंट करने के लिए जीरो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, राइट। अब यदि हम थोड़ा सा कठिन लेते हैं, जैसे हम लेते हैं सेवन अपान एट, खैर ये उतना कठिन है, उतना हार्ड नहीं है। तो यहाँ पर सेवन अपान एट लेते हैं तो क्या लिखेंगे इसको, सेवन अपान एट को लिख देंगे हम two into two into two, और हमें फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि इसको जीरोज में कन्वर्ट कर सकें हम। तो क्या करना पड़ेगा, seven into five into five into five, तीन बार फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और यहाँ भी हो जाएगा two into five into two into five into two into five. Okay, तो यहाँ पर क्या हो गया, देखिए सेवन फाइव थर्टी फाइव और थर्टी फाइव में ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर, तो थर्टी फाइव में करेंगे मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव से, और नीचे क्या है आपका वन के आगे थ्री जीरोज, क्योंकि यहाँ पर देखिए टेन टेन टेन, तो क्या हो गया वन थाउजेंड आ गया यहाँ पर। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थर्टी ट्वेंटी फाइव फाइव जो क्या होता है वन ट्वेंटी फाइव का five, twelve carry over, and twenty five three जा seventy five, seventy five and seventy five, seventy seven and eighty seven, Eight hundred seventy five upon one thousand. अब इसको कन्वर्ट करना डेसिमल में बड़ी आसान है, यहाँ पर थ्री जीरोज हैं, इसका मतलब कि थ्री प्लेसेस पर लेफ्ट में जाएगा डेसिमल, मतलब जीरो पॉइंट आ जाएगा एट सेवन फाइव। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं ऐसे एग्जाम्पल्स मैं लिया हूँ यहाँ पर जिसका डिनोमिनेटर में केवल टू है, मतलब यहाँ पे टू है, यहाँ पे फोर का जो फैक्टर है वो टू इंटू टू है, और यहाँ पे एट का जो फैक्टर है वो two into two into two है, तभी यह जो है टर्मिनेटिंग डेसिमल में रिप्रेजेंट हो पा रहा है। अब यहाँ पर मैं कुछ और भी एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे कि ले लेता हूँ थ्री अपान फोर्टी। अब यहाँ पर देखते हैं तो थ्री अपान यदि फोर्टी का हम करेंगे फैक्टराइजेशन तो मिलेगा आपको two into two into five into two, ये मिलेगा आपको। और इसको यहाँ पर देख रहे हैं कि टू दो बार आया है और एक ये फाइव दो जो है यहाँ पर आया है, तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं कि जीरोज के फॉर्म में नीचे डिनोमिनेटर को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और उसको करने के लिए क्या करेंगे, जितना भी टू है ये, ये टू और फाइव मिलकर तो टेन हो ही जाएगा, लेकिन जो बचा हुआ टू है उसमें फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब कि three into five into five ऊपर कर लेंगे, और यहाँ पे जो टू है पहला वाला उसमें फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, और बीच वाला तो मतलब पेयर में बन ही गया है टू और फाइव का, इंटू लास्ट वाला जो है टू इंटू फाइव कर लीजिए। तो ऊपर हमने इसीलिए फाइव से मल्टीप्लाई कर लिया था। तो अब बताइए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये ऊपर हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, अपान नीचे हो जाएगा आपको देखिए टेन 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 मीन्स हो जाएगा वन थाउजेंड, और ये वन थाउजेंड डिवाइड करेंगे तो मिलेगा आपको zero point zero seven five. तो आप देख सकते हैं कि ये डेसिमल फॉर्म में, मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म में रिप्रेजेंट हो चुका है। तो कहने का मतलब है कि हमारा कॉन्सेप्ट जो यहाँ पर है वो यही है कि यदि डिनोमिनेटर क्यू टू और फाइव के फैक्टर्स में रिप्रेजेंट यदि हो जाता है, then it is convert, then it can be converted into a terminating decimal representation. तो यहाँ पर हमारी जो प्रॉपर्टी है तो क्लियरली यहाँ लिख सकते हैं लास्ट, लास्ट में कि clearly Q must satisfy, Q must be multiple of, Q must be multiple of only two types of factors, only two types of factors and that are, and that are two and five. Okay, मतलब कि Q जो है, जो डिनोमिनेटर में जो Q आया है, इन सभी में जो है होना चाहिए क्या, टू या फाइव आना चाहिए। यदि टू या फाइव आता है या फिर टू और फाइव का कॉम्बिनेशन, चाहे जितने भी किसी भी कॉम्बिनेशन में आता है टू और फाइव, तो वह नंबर जो है टर्मिनेटिंग डेसिमल फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सकता है।
मीन्स हम कह सकते हैं कि क्यू को यदि हम रिप्रेजेंट कर पाएँ two to the power m into five to the power n के फॉर्म में, तो हम कह सकते हैं कि वह rational नंबर जो है हमेशा टर्मिनेट होगा, मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दैट्स इट। तो हमारा इसमें यही कंक्लूजन निकला है कि क्यू की प्रॉपर्टी जो क्या होनी चाहिए कि वह two to the power m into five to the power n के फॉर्म में होना चाहिए, मतलब कि टू और फाइव फैक्टर्स होने चाहिए केवल क्यू के, मतलब डिनोमिनेटर के। तो इस वीडियो में इतना ही, आप समझ गए होंगे क्या यहाँ पे कंसेप्ट है। Thank you so much for watching, bye.